हेलो दोस्तों, स्वागत है अब सभी का अगर आप पहली बार सिक्रेट के एग्शाम देने जा रहा है या फिर इससे पहले भी अगर आप दे चुके हैं इस एग्शाम को तो एक समस्य आपके सामने हर बार आती होगी कि time management कैसे हो इस exam किस तरीके से हम प्रस्णों को solve करे ताकि जो हमको दिया गया समय है इस दिया गया समय में ही हम लोग सारे प्रस्णों को solve कर ले तो आज की वीडियो में हम लोग इसी पर चरचा करेंगे और इसके साथ साथ हम लोग समझेंगे कि आखिर कर हम लोग का time management का funda क्या होना चाहिए ताकि जो हमारा समय दिया गया है इस समय में हमारा सारे प्रस्न सही सही निकलकर सामने में आ जाए तो हम एके करके कई जो point मुहतबूर नहीं है आपे वो देखेंगे और इस वीडियो के आन तक आपका सारा जो doubt होगा वो clear हो जाएगा सबसे पहले वीडियो के सुरुवात में हम लोग आपको बताते हैं कि अगर ये बोले आपसे कि सिट्येट के exam में time की कमी नहीं होती है अगर हम आपसे ऐसा बोले तो आपको साथ लगी है कि इस तर बढ़ा चला कर बोले हैं लेकिन हमने खुद कई बार इस exam को दिया है और आपको विश्वास के साथ बताते हैं कि सिट्येट के exam ऐसा है कि इस exam में time की कमी होने की कोई बात ही नहीं है कैसे कमी नहीं होगी इसको अगर समझना हो तो आपने महाम जो विज्ञानिक आंस्टेन इनका नाम तो जूर सुना होगा इनकी जो थियोरी है डिलेटिवीटी की इस थियोरी को अगर सिंपल सब्दों में कहा जाए तो आप ऐसे समझिए कि अगर आप किसी घर्ब तवे कि सपास बैठे हूँ है तो वहाँ पर बैठा हुआ आपको हर एक पल जो बीत रहा होगा हर एक सेकेंड जो बीत रहा होगा तो आपको लगेगा कि कई साल के बराबर है लेकिन दूसरी तरफ अगर आप एक खुबसूरत महिला के साथ बैठे हूंगे हैं तो वहाँ पर आप चाहे घंटों क्यों न बैठे हैं वहाँ पर बैठा हुआ आप घंटों आपको कुछी सेकेंड के बराबर लगेगा तो यही बात होती है CT8 के एक्जाम यहाँ पर आपको सारे प्रस्तों को सॉल्व करना है और सारे प्रस्तों को सॉल्व ही नहीं करना है बलकि दिये गए समय में सॉल्व करना है इसलिए आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके पास समय की बड़ी कमी भले आपने घर से कितनी भी तैयारी करके आई हो यहाँ पर आपको समय कम लगेगा तो ऐसा नहीं है क्यों ऐसा नहीं है इसकी चर्चा हम लोग इस वीडियो के अंत में फिर से दुबारा करेंगे लेकिन उससे पहले आईए देख लेकि आखिर काड़ सीठीट के एक्जाम में टाइम में इनिजमेंट हम लोग किस प्रकार से कर सिपते हैं आप यहाँ पर देखिए जो सीठीट का एक्जाम होता है ये एक्जाम फुल धाई घंटे का एक्जाम होता है धाई घंटा आपके पास कहने का मतलब आपके पास 150 मिनिट होँगे एक सो पचास मिनिट है और अगर हम पेपर वन की बात करें या पेपर टू की बात करें तो यहां पर आपके सामने प्रस्ट भी डेर सो प्रस्ट होंगे कहने का मतलब है कि आपके पास 1.500 मिनट है और प्रस्न भी 1.500 है इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपको एक क्वेशन को सॉल्व करने के लिए एक मिनट का समय बिलता है अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि सर एक मिनट का समय तो बहुत कम है एक मिनट में हैं कोशन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको यहाँ पर एक मिनट का समय जो है यह कम लगता हो तो आपको बता दे कि हमारे देश में कई सार ऐसे एक्जाम्स होते हैं जहाँ पर आपको प्रस्नों को सिर्फ पंदरा सिकेंड चले कर, 30 से के अंदर सॉल्व करना होता है अगर आप बैंकी के एक्जाम्स दे ले ले यहाँ रेलेवेज से की जो गजाम होते ही इन एक्जाम को ल tapi तो यहाँ पर आपको पंदरा से 30 तेकेंड के अंदर ही प्रस्नों को सॉल्व करना है और उन प्रस्मों का लेवल सीठेट एग्जाम के लेवल से कई ज़्याद़ गुना मुश्किल होता है तो सोचे कि वहाँ पर बच्चे कैसे कर बाते हैं यहाँ पर आपको ड़ाय ने जा रहा है आप इस बात को समझे कि हमेशा इस बात का नकरात्मक मन में लेकर नहीं चलना है कि सर हमारे पास समय की बहुत ज्यादा कमी आपके पास समय की कमी बिल्कुल नहीं होगी जब आप इस वीडियो में जो समझाया जा रहा है इस हिसाब से चलिएगा तो अगली बार से आप देखिएगा कि आपके पास समय बच जाएगा आप आके इसी वीडियो पे कमेंट करके जाएगा कि सर आज मेरे एकजान मैं 10 मिनिट, 20 मिनिट, 30 मिनिट बच गए कभी भी आपको समय की कभी नहीं होने वाली है तो सबसे पहरा तो यहां पर आप लोगों ने समझा कि आपके सामने 1500 मिनिट है और 1500 प्रस्ण है यानि कि एक मिनिट में एक प्रस्ण सॉल्व करना है इसी को अगर आप सिक्सन बाइज ले चलें जैसे कि यहां पर हम लोग पेपर वण की बात करते हैं पेपर वण में आपके सामने फुल मिलाकर पाथ सेक्सन होते हैं यह पाथ सेक्सन कौनकों से हैं फर्स्ट जो सेक्सन है आपका वो स्टीडीपी का है चाल्ड पेटागोजी का सेकेंड जो सेक्सन है यह आपका मैट्स का सेक्सन है थार्ड जो सेक्षन है यह है EBS का इसके बाद आपका language 1 और इसके बाद फिर language 2 यानि कि आपको बिलाकर देखिए आता है एक तो तीम चाद पांच सेक्षन आपके सामने होते हैं कहने का मतलब कि इन्हीं डेर सो मिनट में आपको पांच सेक्षन सॉल्व करने हैं अगर इनको ऐसे फिर डिभाइड कीजिएगा तो पांच या पंद्रत 30 मिनट पर सेक्षन को सॉल्व करने के लिए मिलता है यानि कि CDP को सॉल्व करने के लिए आपको 30 मिनट मिलेगा मैच को भी सॉल्व करने के लिए 30 मिनट मिलेगा अब आप ये बोलेंगे कि सर सारे प्रस्न तो एक समान नहीं होते हैं। कुछ क्वेशन्स आपके सामने ऐसे होंगे जो कि बहुत कॉंप्लेक्स होंगे। उन पर आपको ज़्यादर टाइम लगाने की जूरत पड़ीगी। ज़्यादर दिमाग देने की जूरत पड़ीगी। और कुछ क्वेशन्स ऐसे होंगे जितको कि आप देखते ही सॉल्व कर देंगे। उनको आपने देखा घर से पढ़के गये हैं आपके सामने आ गये। तो उसके बाद आप उन प्रस्नों को देखते ही सॉल्व कर देंगे विदिम 10 सेकेंड साफ सॉल्व कर देंगे। तो अब हम लोको यहाँ से अपने रना गता बनानी है अपने स्टेटी बनानी है कि अखिर का रर किल प्रसनों पर हम ज्यादा समय देना है और कि ल प्रसनों पर कम समय देना है ताकि एक्जाम्न आपके सारे प्रसन बन जाए एक भी प्रस्ट न छूटें, तो हम इसको समझते हैं, पहरा जो आपको काम करना है, कि आपके सामने कुछ कोशन्स बहुत इजी आते हैं, इन कोशन्स को आपको छाटना है, कि ऐसे कौन से कोशन्स है, जो कि बहुत इजी है, जैसे कि आप अगर EBS का सेक्षन देखिएगा, त तोटर 30 प्रस्ट होते हैं, इन 30 प्रस्टों में, अगर आप लेके चलिए, तो 13 से 15 प्रस्ट ऐसे होते हैं, कि इन किताबों से डेक्षग पूछा जाता है, जैसे एक question का आपके सामने example लेते हैं कि आपके सामने एक प्रस्ण दिया गया है कि इन में से कौन सा पक्षी है जो अपना गर्दन तीन सो साथ डिविडिक पर घुमा सकता है अब चार option आपके सामने हैं उल्लू है मैना है कबूतर है या फिर एक और कोई पक्षी हो सकता है अब क्या बताईए कि जब आपने घर से पढ़के गये हैं इभियस इस question को बनाने के लिए कि आपको पूरा का पूरा एक मिनट चाहिए या फिर जैसे ही आपने इस प्रस्ट को देखा आपकी दिमाग तुरंत ध्यान में आगया होगा अरे सर इसका तो उत्तर जो है उल्लू होना चाहिए अब आपने क्या हिया कि आपको ये जो उल्लू वाला प्रस्ट ने इसको solve करने के लिए जो 60 सकेंड या बोले कि एक मिनट मिला है आपने इस प्रस्ट को देखते ही 10 सकेंड के अंदर बिचार कर लिया और solve करके वहाँ पर मर कर दिया कि इसका उत्तर उल्लू होगा तो आपने क्या किया है इसका उत्तर 10 सकेंड में ही बना दिया है आपके सामने कुल कितने सकेंड बच गए एक प्रस्ट में 50 सकेंड आपके सामने बच गए ऐसे ऐसे कुल कितने प्रस्ट थे इसमें जो की static थे लगभग 15 प्रस्ट थे आपके पास अगर एक प्रस्न में 50 सिकेंड बच रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि EBS में कुल ऐसे लगभग 13 से 15 प्रस्न कूछे जा रहे हैं कहने का मतलब लगभग 750 सिकेंड का समय तो आपको सिर्फ EBS के सेक्षन में बचेगा इस 750 सिकेंड को अगर आप मिनट में कल्कुलेट करेंगे तो लगभग 12 से 15 मिनट के अप्रोक्सी होता है कहने का मतलब कि आपने 12 से 15 मिनट एक्स्ट्रा बचा लिया है कैसे बचा लिया है कि अबल EBS के सिक्षन में प्रस्नों को तीजी से सॉल्फ करके बचा लिया है इसी तरह की चला की हम लोग वो हिंदी जो हम लोग का कॉंप्रिहेंसन होता है उसको सॉल्फ करते समय भी दिखाना चाहिए आल्मूस्ट अमाने नौर्थ इंडिया के लोग है उन्होर्व eSt packaging lineage 1 या 2 में हिंदी का चुनाव करते हैं और जो हुई हिंदी का चुनाव करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि हिंदी के comprehension को solve करते समें हिंदी के जो प्रशन होते हैं वो बहुत easy होते हैं आप इन प्रस्टों को एक बार में या दो बार में देखके बहुत आसानी से और बहुत तेजी से बना सकते हैं। इसी तरीके से आपको समय चुडाना है। कहा से चुडाना है। हिंदी का जो लाइग्वेज है इसके कॉम्प्रेहंसन के प्रस्ट बनाते समय भी आपको समय को चुडाना है। इस तरीके से जब आप समय चुडाते हैं तो आप देखेंगे कि अंत में आपके पास 20-25 मिनिट एक्स्ट्रा बचेंगं ये तो था कि, मैं यह क्या करना सोती तेक्ट रोच नहीं करना है उत्षार्निक में उत्छ नहीं कि समय बेर्थ नहीं किजिए इसी तरीका से एक फायदा आप लोग और हुआ है कि पहले अधान होता था सिटेट का या OSMR चीट पर एक्जान होता था OSMR सीट पर एक्जान होने का क्या होता था कि बच्छों का बहुत ज़्यादा समय बबल को रंगने में बेर्थ होता था लेकिन अब तो अनलाइन का सिस्टम हो गया है तो आपको कर सकते हैं कि कम से कम आठ से दस मिजट तो इस बात के भी आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे कि आपको बवल रंगने का टेंशन बिल्कुल भी नहीं होगा तो ये टाइम मेनेजमेंट ऐसे होता है इसके अलावा एक बात आपको जो हमिशना ध्यान में रखनी है कि आपको घर पे बैठके पढ़ाई से जुड़े रहना है ऐसा नहीं है कि आप सीटेट का एक्जाम देने जारे है और आप यह सोचते हैं कि कल एक्जाम है तो आज हम द आपको नय से दिखाई पढ़ेंगा आपका पढ़ाई से बिलकुल नाता छुट चुका है तो आपको घर पे बैठे हुए और प्रैक्टिस करते रहना है कुछ नहीं कीजिए सब्सक्राइब में दो दिन पे तीन दिन पे प्रैक्टिस है जरूर बनाएगी आप जितने अध प्रस्णों को सुल्फ करना सिखना होगा, अगर आपके पास धाई घंटे कारी, तो आपको ये लक्ष लेके चलना चाहिए, कि आपको इन धाई सु मिनट के वद्ले, 140 मिनट में ही प्रस्ण सुल्फ हो जाए, दस मिनट आपके पास धेक्ष्टरा बचे, इस तरह का प्रैक्टिस जवाब घर पे करेंगे, तब जाकि एक्जाम में आपके सामने ऐसा होगा, कि समय बचेगा, कभी भी कोई प्रस्ण छूटेगा ने, तिसी तरह के और बी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चनल क के साथ अपर जूरे रहिए, हमारे चनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले, साथ में बेल आइकन भी जूर दबाला, तो आज के लिए इतना है, धन्यवाद, थैंक्यू.